हेलो दोस्त, नमस्कार। मैं BIPIN KUMAR अपने यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत करता हूं और आज आप लोगों को एक मोटिवेशनल स्टोरी सुनाता हूं जो सीखते रहने पर आधारित है। डियर, एक कारीगर था, एक झोपड़ी में रहा करता था और वह टोकरी बनाकर मार्केट में बीस-बीस रुपए में बेच दिया करता था। अब वह कारीगर धीरे-धीरे बूढ़ा होने लगा। उसके मन में ख्याल आया कि यह टोकरी बनाने का काम अपने बच्चे को सिखा देता हूँ, जिससे कि वह टोकरी बेच सके और अपने परिवार को जीवन यापन करा सके। एक दिन अपने बच्चे को बुलाया और बोला, देखो बच्चे, मैं बूढ़ा हो रहा हूँ, अब आप टोकरी बनाने का काम सीख लीजिए ताकि आप मार्केट में टोकरी बेच सकें और अपने परिवार को जिला खिला सकें। और यह काम अपना सदियों से चला आ रहा है और इस काम को आपको सीख लेना चाहिए। काम अच्छा था, लड़के ने मान लिया कि ठीक है पापा, हम टोकरी बनाने का काम सीखेंगे। पिताजी ने पहले दिन उसे टोकरी बनाना सिखाया और बना करके उसे मार्केट में बेचने के लिए भेजा। बच्चा मार्केट में टोकरी लेकर के गया, टोकरी को बेच करके वापस आया। वहाँ बच्चा बहुत उदास था। पिताजी बोले, आप उदास क्यों हैं? उन्होंने बोला कि मेरी बनाई गई टोकरी मात्र दस रुपए में ही बिची है। पिताजी बोले, कोई बात नहीं, आप लगातार टोकरी बनाना सीखते रहिए, हम आपको टोकरी बनाना सिखा देंगे जो महंगे दामों में आप बेच सकेंगे। दूसरे दिन पिताजी ने टोकरी बनाना सिखाया और फिर से बोला, जाओ मार्केट में बेच करके आओ। अब वह बच्चा मार्केट में टोकरी बेचने गया। आज उसकी टोकरी पंद्रह रुपए की बिच गई। अब वह पंद्रह रुपए की टोकरी बेच करके वापस आया, फिर से उसके चेहरे पर उदासी थी। पिताजी बोले, आज आप उदास क्यों हैं? बोला, मेरी बनाई गई टोकरी मात्र पंद्रह रुपए में ही बिची है। पिताजी बोले, कोई बात नहीं, चलिए आज हम आपको सिखाते हैं, आपको और अच्छी टोकरी बनाना सिखा देते हैं जिससे कि आपकी टोकरी महंगे दामों में बिक सकेगी। बच्चे ने फिर से सीखा और तीसरे दिन टोकरी बेचने गया। आज उसकी टोकरी तीस रुपए को बिक गई। अब जब वह तीस रुपए की टोकरी बेच करके वापस आया तो अपने पिताजी से मुस्कान पाया, अपने पिताजी के सामने मुस्कुराता नजर आया। अब पिताजी उसको मुस्कुराते हुए देख करके बहुत प्रसन्न हुए, बहुत खुश हुए। पिताजी बोले, क्या बात है, आज तुम्हारे चेहरे पे बड़ी मुस्कान है। उसने बोला, हाँ पिताजी, क्योंकि आज मेरी बनाई गई टोकरी तीस रुपए में बिक गई। पिताजी बोले, बहुत अच्छा बेटा, चलिए आज हम आपको और सुंदर टोकरी बनाना सिखाएंगे जिससे आप चालीस रुपए में टोकरी बेच लेंगे। अब वह बच्चा घमंड में आ गया, ईगो में आ गया और अपने पिताजी को जवाब देता है, नहीं पिताजी, अब आपसे हम टोकरी बनाना नहीं सीखेंगे, क्योंकि आप खुद सोचिए, आप टोकरियां आज तक बीस-बीस रुपए में ही बेच करके वापस आए हैं और आपकी बनाई गई टोकरी मात्र बीस रुपए में ही लोगों ने खरीदा है। परंतु आज आप मुझे देखिए, मेरी बनाई गई टोकरी तीस रुपए में लोगों ने खरीदा।
पिताजी यहाँ सुन करके उन्हें याद दिलाया, कोई बात नहीं बेटा, आप जो बोल रहे हैं वहाँ सही बोल रहे हैं, लेकिन बेटा आज से कुछ साल पहले जब मैं आपके दादाजी से यानी अपने पिताजी से टोकरी बनाना सीखा था तो मेरे पिताजी पंद्रह पंद्रह रुपए में टोकरी बेचा करते थे और मैं एक दिन बीस रुपए में टोकरी बेच करके वापस आया। तो मेरे पिताजी ने भी यही बोला कि चलिए आज हम आपको सिखाते हैं जो आप पच्चीस रुपए में टोकरी बेच लेंगे। परंतु मैंने जवाब अपने पिताजी को यही दिया था जो आप मुझे दे रहे हैं कि नहीं पिताजी, आप पंद्रह पंद्रह रुपए की टोकरी बेचते आए हैं, मैंने बीस रुपए की टोकरी आज बेचा है, अब आप मुझे क्या सिखाएंगे, हम आपसे अच्छा बनाना टोकरी जानते हैं और बेचना जानते हैं। तो मेरे पिताजी ने भी यही जवाब दिया था कि कोई बात नहीं बेटा, आप सीख लो, वरना आप बीस रुपए तक ही सीमित रह जाओगे। तो मैंने उनकी बातों को नहीं माना और नहीं सीखा, मैं बीस रुपए के टोकरी ही बेच पाया। आज आप तीस रुपए की टोकरी बेच करके आए हैं और चालीस रुपए की बेचने वाली टोकरी अगर नहीं सीखेंगे तो आप भी तीस तीस रुपए में ही सीमित रह जाएंगे, इससे ज़्यादा टोकरी नहीं बेच पाएंगे। यहाँ कहानी हमें सिखाती है कि हमें थोड़ा सा सीखने पर यहाँ घमंड नहीं होना चाहिए कि अब मैं सब कुछ जानता हूँ, क्योंकि ऐसा हो सकता है कि हर कोई कुछ ना कुछ आपसे अधिक जानता हो। हमें हमेशा कुछ ना कुछ नया सीखते रहना चाहिए। लेकिन हम आप गलतियां क्या करते हैं कि जब थोड़ा सा सीख जाते हैं और अपने से सामने वाले को थोड़ा सा कमज़ोर समझ लेते हैं, वहीं से अपने जीवन में सीखना बंद कर देते हैं। जरा सोचिए, जब उसने अपने पिताजी से सीखे थे तो वो पंद्रह रुपए की टोकरी बेचते थे और उसने बीस रुपए को बेचा तो पच्चीस रुपए की बेचने वाली टोकरी का ज्ञान नहीं लिया और वो बीस रुपए तक सीमित रह गया। अब उनका लड़का तीस रुपए की टोकरी बेच करके आया है, उनके पिताजी बीस बीस रुपए में टोकरी बेचा करते थे, आज वो तीस रुपए की टोकरी बेच करके आया है और चालीस रुपए की टोकरी बेचने वाला ज्ञान नहीं लेगा तो क्या जीवन में बड़ी सफलता हासिल कर पाएगा? नहीं कर पाएगा। ठीक उसी प्रकार से आप भी कर रहे होंगे, जहां पे भी सीख रहे होंगे, जो भी सीख रहे होंगे, यदि आपको सिखाने वाला आपसे कमजोर नजर आ रहा होगा, आपसे पीछे नजर आ रहा होगा, आपसे कम कमाई का नजर आ रहा होगा, आपसे कम अचीवमेंट में नजर आ रहा होगा, और अब आप सोच रहे होंगे हम इनसे ज्यादा जानते हैं, अब इनसे हमें क्या सीखना है, तो समझ लीजिए कि लाइफ यहीं से आपकी खत्म हो रही है। इसलिए इस कहानी से आपको एक ही संदेश हम देना चाहते हैं कि जीवन में कितना भी आगे निकल जाओ, कितना भी कमाई होने लगे, कितना भी कुछ सीख जाओ, परंतु नया सीखने के लिए हमेशा तैयार रहिए, कभी पीछे मत हटिए और अपने दिमाग में कभी यह सोचने के लिए मजबूर मत कीजिए कि हम आपसे ज़्यादा जानते हैं। सब दिन कुछ ना कुछ आपको नया सीखने को मिलेगा, चाहे अच्छे व्यक्तियों से मिलिए, चाहे खराब व्यक्तियों से मिलिए।
तो डियर, आज की कहानी यहीं तक। अगर ये कहानी आपको पसंद आई है तो आप इस कहानी को ज़रूर याद रखिए और अपने लोगों के बीच में शेयर कीजिए। कहानी से आपको क्या सीख मिली है, एक कमिटमेंट बॉक्स में अपना प्यारा सा कमिटमेंट दीजिए। आज की कहानी यहीं तक। Thank you, wish you all the best.